दोस्तों, आज के video में हम बताने वाले हैं वर्ग फुट से वर्ग गज में बदलना। तो यदि आपको कोई प्लाट लेना है तो वर्ग फुट में है उसका क्षेत्रफल, उसको वर्ग गज में किस तरीके से चेंज करते हैं, तो यहाँ पर बहुत ही सरल तरीके से आपको बता देंगे, आपको कोई कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए देखिए, एक ये प्लाट है जिसकी चौड़ाई है तीस फुट और ये लंबाई है साठ फुट। तो इस प्लाट का क्षेत्रफल आपने निकाला, क्षेत्रफल आ जाएगा इसका अठारह सौ वर्ग फुट। अगर आपको इसको वर्ग गज में बदलना है तो क्या करना होगा, सिर्फ इसमें आपको नौ से भाग देना होगा। कितने से? नौ से भाग दीजिए। भाग करने के बाद आपका ये गज में बदल जाएगा। तो नौ से भाग करेंगे, नौ दूनी अठारह और ज़ीरो ज़ीरो, तो ये आपका आ जाएगा दो सौ वर्ग गज। बहुत ही आसान है। किसी भी प्लाट का एरिया अगर वर्ग फुट में है, उसको वर्ग गज में बदलना है तो आप क्या करेंगे, नौ से भाग कर देंगे। क्या कर देंगे, नौ से भाग कर देंगे।
Welcome to KenLearningPoint. तो बहुत ही ये सरल टेक्निक आपको बताई। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए एक और एग्जांपल आपको दिखाते हैं। एक मानिए दूसरा एक ही प्लॉट है जिसका ये बीस फुट ये चौड़ा है और ये अठारह फुट इसकी है लंबाई, ठीक है। अब इसका क्षेत्रफल अगर आप निकालेंगे तो क्षेत्रफल आपका आएगा बीस गुणा अठारह, कितना हो जाएगा तीन सौ साठ वर्ग फुट इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। अब इसको गज में बदलना है तो तीन सौ साठ में आपको नौ से भाग कर देना है। नौ से भाग करेंगे, नौ चौके छत्तीस और ये ज़ीरो, तो चालीस वर्ग गज, चालीस वर्ग गज हो जाएगा कितने के बराबर, तीन सौ साठ वर्ग फुट के बराबर। तो कभी भी आपको वर्ग फुट से, यानी कि जो क्षेत्रफल है प्लॉट का या खेत का, फुट में दिया है, वर्ग फुट में दिया है, उसको गज में चेंज करना है तो आप नौ से भाग कर देंगे। क्या कर देंगे, नौ से भाग। बस आपको इतना याद रखना है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरीके के और भी वीडियो आपको मिलते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।